Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही लाजवाब आलू और गोभी के पराठे। अगर आपको पराठे स्टफ़ करना नहीं आता है तो आप इस तरीके से बहुत ही टेस्टी पराठे बना करके इन्हें सर्दियों में एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। आलू और गोभी के पराठे बनाने के लिए मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया हुआ है। यहाँ पर हमने चार उबले हुए आलू लिए हैं जिन्हें हमने छील लिया हुआ है। अब एक ग्रेटर की हेल्प से इन्हें हम इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। तो ध्यान रखिए इन्हें अच्छे से कद्दूकस करना है, एकदम बारीक वाले ग्रेटर का इस्तेमाल करें। तो ये हमने चारों आलू कद्दूकस कर ली हुई है। एक कटोरी गोभी है, इसमें हमने इसे भी कद्दूकस करके डाला हुआ है। चार से पाँच हरी मिर्च है, आधा चम्मच अजवाइन, एक पिंच हींग, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसमें सरसों का तेल डाला हुआ है। स्वाद के अनुसार नमक डालकर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पहले हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, इन सारी चीज़ों को पहले सूखा ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अभी तक हमने इसमें हरा धनिया नहीं डाला था, तो काफ़ी सारा मैंने इसमें हरा धनिया डाला हुआ है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका आटा तैयार करेंगे। तो आटा थोड़ा सा सख्त लगाएंगे हम। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर आटे को तैयार कर लिया हुआ है हुआ है। दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे ढककर छोड़ देंगे। तो देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं और आटा अच्छे से सेट हो गया है। तो एक बार फिर से हम हाथों को चिकना करके आटे को अच्छे से मसल करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा आटा तैयार है। तो अब हम इसके पराठे बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इसकी लोइयाँ इस तरह से बना लेंगे। तो जितने बड़े आप पराठे बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से लोइयाँ तैयार कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से लोई को हम इस तरह से फ्लैट करेंगे। फिर इसके बाद सूखे आटे में डस्ट करेंगे और बेल लेंगे इसे। तो मैं इन पराठों को लेयर वाला बनाऊंगी, आप चाहें तो तिकोना, चौकोर, जो भी आपको इजी लगे वो बना सकते हैं। तो इस तरह से गोल बेलने के बाद हम इसमें तेल लगाएंगे अच्छे से और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क देंगे। इसके बाद जैसा कि आप देख पा रहे होंगे सारे कॉर्नर को एक जगह इकट्ठा कर लेना है। ऐसा करने से जो पराठा बनता है उसमें काफ़ी अच्छी लेयर आती है। ये देखिए इस तरह से फ्लैट करेंगे और फिर से सूखे आटे में डस्ट करेंगे और इसे हमें बेल लेना है। पराठे को थोड़ा सा मोटा रखेंगे, जैसे हम सादा पराठा बनाते हैं उससे थोड़ा सा ये पराठा मोटा रहता है।
क्योंकि हमने इसमें आलू डाला हुआ है, जिसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा और गोभी की वजह से ये हल्का सा क्रंची भी होगा। तो हमने इसे तवे में डाला हुआ है, एक साइड से पक जाएगा तो हम इसे टर्न कर देंगे। दूसरी साइड से भी अच्छे से टर्न करने के बाद हम इसमें तेल लगाएँगे। तो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में तेल लगाएँगे ताकि पराठा अच्छे से पके। तो ये देखिए हमने इसे पलट करके दूसरी साइड में भी अच्छे से तेल लगाया हुआ है। और अब हम इसे मीडियम आंच में इस तरह से कलछी से हल्का सा प्रेस करते हुए पकाएंगे, जिससे कि इसमें बहुत अच्छे गोल्डन स्पॉट आ जाएंगे। तो पराठा देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। और ये लीजिए हमारे बहुत ही टेस्टी आलू और गोभी के लाजवाब पराठे बनके तैयार हैं। आप इसकी लेयर देखिए कितनी अच्छे दिख रहे हैं पराठे, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।